Hello students, Jagriti online classes पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे class 10th chapter number 15 PROBABILITY। PROBABILITY का मतलब क्या होता है? PROBABILITY का मतलब होता है संभावना। संभावना को अगर हम प्रॉपर लैंग्वेज में बोलें कि सर चांसेस, किसी भी चीज के होने के क्या चांसेस है वो PROBABILITY कहलाती है। काफ़ी बच्चे इसको परसेंटेज के साथ भी कंफ्यूज होते हैं, लेकिन ध्यान रखना बेटा इसकी वैल्यू हमेशा 1 से छोटी होती है, ठीक है। और परसेंटेज तो 20% 40% ज़्यादा भी चला जाता है, लेकिन हमारे पास PROBABILITY की वैल्यू क्या रहेगी, हमेशा 1 या फिर 1 से छोटी। ओके सर, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि PROBABILITY को कैसे समझा जाए। तो देखिए क्लास, मेरी बात सुनिएगा। Let suppose I have 2 red balls, 2 green ball and 3 white ball. So now class look at here. So मेरे पास टोटल बॉल्स कितनी हो गई? 2 प्लस 2 4, 4 प्लस 3 7। तो मेरे पास टोटल बॉल्स कितनी हो गई? मान लीजिए मैंने इन दो लाल बॉल, दो ग्रीन बॉल और 3 व्हाइट बॉल, इन 7 बॉल्स को मैंने एक बैग के अंदर डाल दिया। कैसे डाल दिया? एक बैग के अंदर डाल दिया और बिना देखे उस बैग में से मैंने एक बॉल निकालने की कोशिश करी। क्या करी? बिना देखे मैंने उस बैग में हाथ डाला और एक बॉल निकालने की कोशिश करी। ओके, तो मान लीजिए अब मैं पूछूँगा find the PROBABILITY of red ball, of red ball, Lal ball होने की क्या संभावना है, लाल बॉल होने की क्या संभावना है। तो देखिए क्लास, PROBABILITY का फॉर्मूला होता है favourable outcomes, favourable outcomes upon total outcomes. अब सवाल आता है कि सर ये फेवरेबल आउटकम्स क्या है और टोटल आउटकम्स क्या है। तो देखिए क्लास, मेरी बात सुनिए, मेरे पास टोटल बॉल कितनी थी? 7, तो मेरे पास टोटल आउटकम हो गए 7। ठीक है, आपके पास टोटल क्या-क्या चीजें हो सकती हैं वो सारी क्या कहलाएगी, मेरे टोटल आउटकम्स। अब मैं बात करता हूं टोटल आउटकम्स जो मेरे फेवरेबल क्या है। तो मैंने यहाँ पर क्या केस लिया है, रेड बॉल। तो देखिए क्लास, इसमें से रेड बॉल कितनी है, तो आप ऑब्जर्व करोगे मेरे पास 2 रेड बॉल है। कितनी है? 2 रेड बॉल है, तो मेरे फेवरेबल आउटकम्स हो जाएँगे 2, तो मेरा आंसर हो जाएगा 2/7। क्या हो जाएगा? 2/7। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से हमारा ये फॉर्मूला वर्क करता है। एक और एग्जांपल लेते हैं। Let suppose I have a dice, लूडो खेला होगा सभी ने, सभी ने लूडो तो खेला ही होगा, लूडो किंग। उसके अंदर आपने जो हम पासा फेंकते हैं that is die, जिस डाई और डाइस को हम फेंकते हैं उसे हम क्या, मैंने, मैंने एक थ्रो किया, तो मान लीजिए इसके अंदर टोटल आउटकम्स आने के क्या क्या चांसेस आते हैं। बेटा आप लोगों ने लूडो खेला है, आप जब उसे फेंकते हो तो आपने भी ऑब्जर्व किया होगा, अगर इसके सिक्स फेसेस है तो उस पर सिक्स फेसेस पे सिक्स नंबर लिखे होते हैं, तो क्या क्या हमारे टोटल आउटकम्स क्या क्या हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। ये मेरे पास ये, ये नंबर्स आ सकते हैं। तो टोटल आउटकम कितने हो गए, काउंट कर लीजिए इन सबको, मेरे पास टोटल आउटकम्स हो गए सिक्स। ओके, अब मैं बात करता हूं कि सर क्या चांसेस हैं। मान लीजिए मैंने एक पासा या मैंने एक डाई फेंका और उसके अंदर मेरे ऑड नंबर आया, क्या आया, ऑड नंबर। तो देखिए बेटा पहले आप मुझे बताइए इसमें ऑड नंबर कौन से कौन से हैं, one three five, one three five, these are my odd number. तो देखिए क्लास, मेरे फेवरेबल आउटकम्स कितने हो गए, थ्री, कितने हो गए, थ्री। तो मेरी probability of odd number is equal to three upon six, that will be is equal to one by two. Probability में एक केस हमेशा ध्यान रखें, always write the answer in the simplest form. Answer को हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म के अंदर लिखें। कभी अगर मान लीजिए आपका आंसर टू अपॉन फोर आ रहा है या फाइव अपॉन टेन आ रहा है तो उन्हें कैंसिल आउट करके सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखें। अब अगर कोई बच्चा बोले सर हम डेसिमल में लिख दें तो वेल एंड गुड, अगर आप डेसिमल में लिखते हो तो भी आंसर आपका सही है। ओके, अब बात करते हैं कि सर PROBABILITY की रेंज क्या होती है, PROBABILITY की वैल्यू लोएस्ट वैल्यू क्या हो सकती है और हाईएस्ट वैल्यू क्या हो सकती है। तो देखिए क्लास, मान लीजिए, मान लीजिए मेरे पास फाइव रेड बॉल है, क्या है, फाइव रेड बॉल्स है, ठीक है। मैंने एक बैग में, मैंने एक बैग में पांच लाल बॉल डाल दी। ओके, अब मैंने इस बैग को ओपन करके उसमें हाथ डाला। So find the probability of red ball, कि भाई क्या प्रोबेबिलिटी है कि मैं उसमें से एक बॉल रैंडमली निकालूं और तो वो बॉल क्या निकलेगी, रेड कलर की। तो देखिए क्लास, टोटल बॉल्स कितनी है, फाइव, और मेरे इसमें से रेड कितनी है, पांच की पांच रेड है, तो मेरा आंसर आया वन। ठीक है, अब मैं कहता हूं find the probability of black ball, मतलब मैं बैग में हाथ डालूं और इसमें से ब्लैक बॉल निकले, तो मुझे बताइए इन पांच में ये पांच की पांच रेड कलर की है, तो इसमें से ब्लैक कलर की कितनी हो गई, जीरो, तो ये हो गई मेरे पास जीरो, और टोटल बॉल्स कितनी है, फाइव, तो मेरे पास आंसर आया जीरो। ठीक है बेटा, तो ये मेरे पास क्या हो गया, जीरो। That is, तो रेंज क्या हो गई प्रोबेबिलिटी की, रेंज होती है हमारे पास वन। इसका मतलब है PROBABILITY की रेंज होती है जीरो से वन। जीरो हो सकता है, जीरो से बड़ा हो सकता है, या फिर वन हो सकती है, या फिर वन से छोटी हो सकती है। वन से बड़ी हमारी PROBABILITY कभी नहीं होगी। एक क्वेश्चन आता है सर क्यों नहीं आगे होगी, तो मुझे बताइए क्या आपके फेवरेबल आउटकम्स कभी टोटल आउटकम से ज़्यादा हो सकते हैं क्या? जैसे मान लीजिए आपके exam हो रहा है, आपके कोई क्लास टेस्ट हो रहा है, क्लास टेस्ट आपके दस नंबर का था, तो आप बच्चों के कभी ग्यारह नंबर आ सकते हैं क्या उसमें? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। हमारे अगर कोई दस नंबर का है पेपर तो उसमें मैक्सिमम हमारे टेन आउट ऑफ टेन आ सकते हैं, ये मिनिमम हमारे जीरो अपॉन टेन आ सकते हैं। तो जीरो अपॉन टेन हो गया जीरो और टेन अपॉन टेन हो गया वन, और ये हो गई मेरे PROBABILITY ऑफ एनी इवेंट। ठीक है क्लास, ऐसे हम इसकी रेंज निकालते हैं। ओके, एक चीज और समझाते हैं, इसमें क्या बताया जाता है, जैसे किसी भी okay PROBABILITY ऑफ एनी ई, इसका मतलब क्या है समझना बेटा। PROBABILITY ई लिख के मैंने लिखा है favourable outcomes upon total outcome. तो सबसे पहले बात करते हैं सर ये ई का मतलब क्या है। ई का मतलब है इवेंट। इवेंट का मतलब है किसी भी कार्य के होने की संभावना। PROBABILITY ऑफ एनी इवेंट का मतलब क्या है, किसी भी कार्य के होने की संभावना किस पर डिपेंड करती है, favourable outcomes upon total outcomes. Is it fine बेटा? ओके। अब एक आता है PROBABILITY of happening and PROBABILITY of not happening का सम कितना होता है। जैसे देखिए बेटा, ये होता है मेरे पास PROBABILITY of any event plus PROBABILITY of not happening of that event is equal to one. कैसे? देखिए बेटा, मान लीजिए मेरे पास दो रेड बॉल है और तीन ग्रीन बॉल है। मैंने इन दोनों को एक बॉक्स में डाल दिया, ठीक है। अब find the PROBABILITY of red ball, तो रेड बॉल की PROBABILITY कितनी होगी बेटा? फेवरेबल आउटकम्स कितने हैं रेड बॉल के? टू, और टोटल बॉल्स कितनी है? फाइव। ओके, अब मैं पूछ रहा हूं find the PROBABILITY, find the PROBABILITY of not red. तो देखिए class, PROBABILITY ऑफ नॉट रेड, इसके ऊपर बार लगा दीजिए, PROBABILITY ऑफ नॉट रेड उसके ऊपर बार लगा दीजिए। तो मुझे बताइए बेटा, अगर रेड बॉल नहीं होगी तो उसके अलावा कौन सी बॉल होगी? ग्रीन बॉल। ग्रीन बॉल कितनी है? थ्री, और टोटल मेरे पास कितना है? फाइव। यस और नो? <coughs> तो ये मेरे पास ऐसे सॉल्व करने से आता है। अब मैं एक बार इस फॉर्मूले से निकालता हूं।
Sir probability of red plus probability of not red, इसका बार का मतलब है not, is equal to one. अगर मेरे पास प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड है टू बाय फाइव, ये मुझे नहीं पता, ये मैंने कैलकुलेट कर रखी है, लेकिन एक बार इसको पॉज करके सर मुझे तो ये पता ही नहीं था कैसे निकाले, तो इसका आंसर कैसे आएगा, प्रोबेबिलिटी ये जो पॉजिटिव में है ये इधर आ जाएगा minus two by five, LCM लेंगे तो आ जाएगा five by two minus upon five and this will be three upon five. तो ये भी कितना आया थ्री अपॉन फाइव, ये भी कितना आया थ्री अपॉन फाइव। ठीक है बेटा, हमेशा याद रखना किसी भी कार्य के होने की संभावना प्लस उसी कार्य के नहीं होने की संभावना इज इक्वल टू वन होती है। किसी भी इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी प्लस नहीं होने की प्रोबेबिलिटी का सम हमेशा वन होगा। ठीक है, ओके। एक चीज और, मान लीजिए मेरे पास दो से ज्यादा रेड, एक दो रेड बॉल है, तीन ग्रीन बॉल है, आ, three four four white ball है एंड फाइव ब्लैक बॉल है। ठीक है, तो देखिए पहले सबसे पहले आप टोटल आउटकम्स निकालिए। टोटल आउटकम में सबको ऐड कर लीजिए, two plus three five, five plus five ten, ten plus four fourteen. अब मैं निकालता हूँ प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड बॉल। मान लीजिए किसी एक बैग में डाला है तो प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि सर उसमें से रेड बॉल निकले, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड हो जाएगी, टोटल बॉल कितनी, रेड कितनी है टू, टोटल कितनी है फोर्टीन। प्रोबेबिलिटी ऑफ ग्रीन, इसे भी मैं सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर दूंगा, don't worry, three upon fourteen. Probability of white ये कितना हो जाएगा four upon fourteen. Probability of black ये कितना हो जाएगा फाइव अपॉन फोर्टीन। अब मेरी बात सुनिए बेटा, अगर किसी एक ही केस के, अगर किसी एक ही केस के, जैसे मैं एक ही एक ही बैग में से सारी बॉल निकाल रहा हूं, किसी एक ही केस में अगर हमारे पास अलग-अलग सब केसेस होते हैं तो इन सब का सम मेरे पास वन होगा। क्या होगा, वन। कैसे, देखिए two by fourteen plus three by fourteen plus four upon fourteen plus five upon fourteen, सबको ऐड कीजिए, एलसीएम आएगा इसका fourteen, two plus three plus four plus five, two plus three plus four plus five, ये हो गया फाइव, फाइव और फाइव टेन, और ये हो गया fourteen, fourteen upon fourteen is equal to one. ये हमारा आंसर क्या आ गया, वन। आंसर क्या आ गया बेटा, वन आ गया। ठीक है, तो अगर एक ही केस के सारे आउटकम्स का प्रोबेबिलिटी हमेशा वन होता है। ओके, अब बात करते हैं कि सर क्या हमारे प्रोबेबिलिटी से, प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड सारे क्वेश्चन हो, सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए? तो मेरी बात सुनिए बेटा, अभी कुछ कंसेप्ट्स और आएंगे, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, प्रोबेबिलिटी सबसे ईजीएस्ट आपके चैप्टर है। ये इसका क्वेश्चन इतना इजी आएगा, जब हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे तो आप बोलोगे अरे सर इतना इजी, इससे ज़्यादा इजी तो और क्या हो सकता है, कुछ भी इससे इजी नहीं होगा। लेकिन कुछ कंसेप्ट्स अभी और आएंगे, कार्ड्स के आएंगे, टू डाइस के आएंगे, थ्री, आ, कॉइन्स के केसेस आएंगे, तो वो हमें जब आपके क्वेश्चन आएगा उनका कंसेप्ट उसी वक्त आपको समझा दूंगा, ठीक है बेटा। So now with this we are starting with our exercise 15.1 question number 1। अभी और भी कंसेप्ट आएंगे। सबसे पहला आता है मेरे fill ups, complete the following statement. सबसे पहला क्या कह रहा है, प्रोबेबिलिटी ऑफ एनी इवेंट, यानी ये हो गया, plus probability of the event not E. Not E का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ई बार। ओके, किसी भी कार्य के होने की संभावना प्लस किसी कार्य के नहीं होने की संभावना का सम कितना होता है, 1। किसी भी प्रोबेबिलिटी का, किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी प्लस उसी इवेंट के नहीं होने की प्रोबेबिलिटी का सम हमेशा मेरे पास क्या रहता है, 1। क्या रहेगा, 1। ओके, अब मैं बात करता हूं सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट हमें क्या कहता है, सेकंड पार्ट थोड़े एक बार ये क्या है, वन वर्ड आंसर है। The probability of an event that can not happen, जो हो ही नहीं सकता उसे क्या कहते हैं। पहले तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, 0। जैसे कि मेरे पास रेड बॉल है 5, बस find the probability of white ball. अरे यार जब मेरे पास मान लीजिए व्हाइट बॉल कितनी है 0, टोटल बॉल कितनी है 5, तो आंसर कितना आ गया 0। अब आप खुद मुझे बताइए, एक बैग के अंदर केवल रेड बॉल है और आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि उसमें से व्हाइट बॉल निकलेगा, कोई यहाँ पे वो अलादीन का चिराग तो है नहीं, तो मेरी इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी 0 and this event is called as impossible, impossible event. क्या बोलते हैं, इम्पॉसिबल इवेंट, ठीक है। ओके, अब हम बात कर रहे हैं थर्ड पार्ट की। थर्ड पार्ट हमें कह रहा है the probability of an event that is certain to happen, मतलब वो तो होके ही रहेगा, वो तो होके ही रहेगा, तो इसे कहते हैं श्योर इवेंट। इसका एग्जाम्पल देखिए, फिर इसका आंसर बताता हूं। मान लीजिए मेरे पास रेड बॉल है 5, find the probability of red ball, तो टो फॉर रेड बॉल कितनी है 5, टोटल कितनी है केवल 5, तो ये कितना हो गया 1। तो ये मेरा कहलाता है श्योर इवेंट।
और इसकी PROBABILITY होती है 1। इसे सर्टेन इवेंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्टेन इवेंट भी कहते हैं। ठीक है बेटा, ओके। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। नेक्स्ट पार्ट हमें कहता है the sum of the PROBABILITY of all the elementary events. मतलब कोई मेरे पास एक है, जैसे मान लीजिए मैंने भी आपको एग्जांपल दिया था कि एक बैग के अंदर मेरे पास रेड बॉल भी है, ग्रीन बॉल भी है, वाइट बॉल भी है, ब्लैक बॉल भी है। कितनी थी? 2 3 4 5। तो इन सबके cases, individual cases two upon fourteen, three upon fourteen, four upon fourteen, five upon fourteen, इन सबको ऐड करेंगे तो मेरे पास हमेशा क्या आएगा? 1 आएगा। क्या आएगा? The sum of the probabilities of all the elementary event of an experiment is 1। क्या आएगा हमारे पास आंसर? 1 आएगा। ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्या कह रहा है? The PROBABILITY of an event is greater than और इक्वल टू 0, या तो 0 के इक्वल होगी या 0 से बड़ी होगी, एंड लेस देन और इक्वल टू 1। ये मैंने आपको बताया था, PROBABILITY of any event is lesser than 1 and greater than is equal to 0। Lesser than is equal to 1 और greater than is equal to 0, इसे हम रेंज भी कहते हैं। ठीक है बेटा, okay. So with this we are heading for the next question, that is which of the following experiment have equally likely outcomes. ये आप पढ़ लेना, मैं आपको पूरा चैप्टर आज कराऊंगा, ये टॉपिक आप पढ़ लेना। ठीक है, बहुत सिंपल है, ये आपके लिए होमवर्क है। ओके, नाउ अब हम आते हैं PROBABILITY के अच्छे क्वेश्चंस पे। तो देखिए class, why is tossing a coin considered to be fair way of deciding which team should get the ball at the beginning of the football game? Okay, जैसे हम क्रिकेट के अंदर भी देखते हैं, हम एक टॉस करते हैं, क्या करते हैं, एक कॉइन को टॉस करते हैं, तो वो हमें सबसे सही मेथड क्यों लगता है? तो ये सेम वे कह रहा है, फुटबॉल गेम को शुरू करने से पहले हम एक कॉइन टॉस करते हैं और जो बंदा या जो टीम जीत जाती है हम उसको बॉल फॉरवर्ड कर देते हैं, भाई आप खेलिए, फिर अगले वाला डिफेंड करेगा। तो देखिए इसमें क्या होता है, चलो मेरी बात सुनो, यहाँ पे मेरे पास क्या है, एक कॉइन देते हैं। ओके, सो क्लास इमेजिन कीजिए आप कभी क्रिकेट खेलते हो, जब आप टॉस करते हो तो आपके पास टोटल आउटकम्स क्या होता है? सर या तो मेरे पास हेड आ सकता है या फिर मेरे पास टॉस आ सकता है, ठीक है, या फिर हेड आ सकता है या फिर टेल आ सकता है। क्या आ सकता है? हेड और टेल। ओके, अब मेरे को बताइए तो टोटल आउटकम्स कितने हो गए मेरे पास? टोटल आउटकम्स हो गए मेरे पास 2, 1 हेड एंड 1 टेल। तो देखिए बेटा, find the PROBABILITY of head, find the PROBABILITY of head, दो में से हेड कितना है 1 अपॉन टोटल कितना है 2। Find the PROBABILITY of tail कितनी है सर, दोनों में से टेल कितना है 1 और टोटल कितना है 2। ठीक है, तो ये हो गया 1/2 और ये भी हो गया 1/2। तो मेरी एक बात सुनिए बेटा, वन बाय टू और one by two, that is zero point five and zero point five, ये दोनों इक्वली आउटकम है। मतलब जो बंदा हेड टूज, हेड चूज करता है उसको पॉइंट फाइव प्रोबेबिलिटी मिलती है और जो टेल चूज करता है उसे भी पॉइंट फाइव की प्रोबेबिलिटी मिलती है। मतलब दोनों के लिए इक्वल चांसेस हैं जीतने के। ऐसा नहीं है कि इसके जीतने के चांसेस फिफ्टी परसेंट है और इसके जीतने के चांसेस सिक्सटी परसेंट, ऐसा नहीं है। दोनों के जीतने के चांसेस फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, इसलिए ये इक्वली फेयर कहलाता है। ठीक है बेटा, तो इसका आंसर हो जाएगा the prob-, on tossing a one coin we have the probability of head and tail are equal. हमारा the probability of head and tail are equal, so it is equally fair. तो ये हमारे बिल्कुल फेयर वे कहलाता है। ठीक है बेटा, दोनों की प्रोबेबिलिटी बराबर है, इसलिए हम इसे फेयर कंसीडर करते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Which of the following can not be the probability of any event? Okay, जो प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती। देखिए टू बाय थ्री हो गई मेरे पास पॉइंट सिक्स सिक्स डॉट वो, ठीक है, तो मतलब ये आगे चलती रहेगी ना, zero point six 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 dot dot. Fifteen percent हो गई जीरो पॉइंट वन फाइव, ये हो गई जीरो पॉइंट सेवन। इसकी वैल्यू जीरो से वन के बीच में लाई कर रही है, इसकी वैल्यू जीरो से वन के बीच में, इसकी वैल्यू भी जीरो से वन के बीच में। लेकिन मैं तो सीधा कहता हूं, आपको इतना देखने की जरूरत ही नहीं थी, आप सीधा कह दीजिए probability can not be negative, probability can't be negative. ठीक है बेटा, प्रोबेबिलिटी नेगेटिव नहीं होती है, तो इसलिए हमारा ये ऑप्शन नहीं होगा, तो इसे आप टिक लगा दीजिए। क्वेश्चन भी यही पूछा कि which can not be the probability, जो किसी कार्य के होने की संभावना हो ही नहीं सकती। अरे नेगेटिव कैसे हो सकती है यार? सर हम ये बोल सकते हैं सर एक परसेंट चांसेस है सर, या फिर होगा ही नहीं सर, बिल्कुल श्योरली हो जाएगा, लेकिन ये कैसे बोल सकते हो sir minus one percent chance, ऐसा नहीं होता। ठीक है, ओके। अब हम बात करते हैं किसी भी कार्य के होने की संभावना, that is PE, probability of any event is zero point zero five. तो नहीं होने की संभावना आपको पता है बेटा, probability of happening of any event plus probability of not happening of any event is equal to one. ये हो गई zero point zero five plus probability of not happening of that event is equal to one. ये आ गया मेरे पास इधर तो वन में से जीरो पॉइंट जीरो फाइव जाएगा तो वन मेरे पास आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन फाइव। क्या रह जाएगा? जीरो पॉइंट नाइन फाइव। ठीक है बेटा, मेरा आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट नाइन फाइव। ओके, देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है। और बेटा इसको सॉल्व करने में तो आपको टाइम लग रहा है, अभी ये पहली बार सॉल्व कर रहे हैं इसलिए, नहीं तो देखते ही पता जाएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ हैपनिंग जीरो पॉइंट जीरो फाइव नहीं होने की जीरो पॉइंट नाइन फाइव, बस। ठीक है, ओके, ये क्वेश्चन हमारे एमसीक्यूज में आ सकते हैं बेटा, ध्यान रखना। अब हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। किसकी बात कर रहे हैं? क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो देखिए क्लास, इसमें हमारे पास क्या चांसेस रहते हैं। A bag contains lemon flavored candies. A bag contain lemon flavored candies only. Okay, एक बैग है मेरे पास जिसके अंदर केवल लेमन फ्लेवर की कैंडी है, ओनली लेमन फ्लेवर, और कोई भी फ्लेवर नहीं है। ठीक है, Malini takes out one candy without looking into the bag, बिना देखे। देखिए बेटा, हम कभी भी प्रोबेबिलिटी का कोई केस करते हैं ना तो वहां पे पार्शियलिटी नहीं होगी। ऐसा नहीं है सर थोड़ी सी आंख टेढ़ी टेढ़ी करके देख ली, नहीं, वहां पे हम बिल्कुल इक्वली विदाउट बायस्ड होके ये काम करते हैं। ठीक है, तो without looking into the bag what is the probability she takes out an orange flavour. तो probability of orange flavoured zero upon total outcomes will be zero. आप मुझे खुद बताइए बेटा, देखिए मान लीजिए इसके अंदर टोटल कितनी है एक्स, मान लेते हैं इसमें टोटल कितनी है एक्स। अब लेमन, और वो सारी कौन सी फ्लेवर की है? लेमन फ्लेवर की है। कौन सी फ्लेवर की है? लेमन फ्लेवर की है। अब ये कह रहा है ऑरेंज फ्लेवर, अरे यार जिस बैग के अंदर ऑरेंज फ्लेवर है ही नहीं तो वहां से ऑरेंज कहाँ निकलेगी? नहीं निकलेगी। तो आंसर आएगा जीरो अपॉन टोटल, तो आंसर हो जाएगा जीरो। ये प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी? जीरो। सेकेंड पार्ट पूछ रहा है लेमन फ्लेवर, तो मेरे को बात बताइए बेटा, मैंने क्या प्रोबेबिलिटी ऑफ लेमन फ्लेवर मैंने मानी थी टोटल कितनी है एक्स, और उसमें से लेमन कितनी है एक्स, तो x upon x is equal to one. यहाँ पे मेरे प्रोबेबिलिटी रहेगी वन। ठीक है बेटा, यहाँ पे मेरे पास लेमन की प्रोबेबिलिटी रहेगी वन, मतलब ये श्योर इवेंट है। क्या है ये? श्योर इवेंट है। Now <clears throat> sorry, now we are heading for the seventh question. अब देखिए बेटा, it is given that in a group of three students, तीन दोस्तों का ग्रुप है, the probability of two students not having the same birthday is zero point nine nine two. Not having the same, not मतलब प्रोबेबिलिटी का बर्थडे सेम नहीं होने की, तो नॉट को आपको पता है बेटा हम कैसे लिखते थे, zero point nine nine two, मतलब साथ में नहीं होने की संभावना। तो क्वेश्चन पूछा है साथ में होने के चांसेस कितने हैं। What is the probability two students have the same birthday, तो आपको निकालना है। आपको पता है बेटा formula, probability of any event plus probability of not happening of that event is equal to 1। ये उधर आ जाएगा 1 माइनस 0.992, तो मेरे पास आंसर आएगा 0.008। ठीक है बेटा, देखिए केवल 1 में से माइनस करना है, सिंपल सा कंसेप्ट है। सर नहीं होने की संभावना कितनी है, 0.992, तो 7 होने की संभावना क्या हो जाएगी, 1 माइनस पॉइंट नाइन नाइन टू। ठीक है बेटा, ओके, तो इसका मेरा आंसर आ जाएगा 0.008। ओके, तो ये क्वेश्चन भी हो गया हमारे। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब थोड़े अच्छे क्वेश्चन आने के चांसेस शुरू हो रहे हैं। अब bag contain 3 red balls, तो एक बैग है तो रेड बॉल्स कितनी है बेटा, 3। ब्लैक बॉल कितनी है, 5। तो ओके, दो कलर ही हैं, तो टोटल, टोटल बॉल्स कितनी हो गई बेटा, 8। टोटल बॉल्स हो गए मेरे पास 8। ओके, अब ball is drawn random, random मतलब बिना कोई पार्शियलिटी के, from the bag which is the probability ball is drawn is red. तो मुझे क्या निकालना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड बॉल। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, favourable outcomes upon total outcomes. एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा बेटा, जब भी हमारे पास प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन आए, don't forget to write the formula. आपको फॉर्मूला लिखना है, चाहे क्वेश्चन समझ आए या ना आए। पहली बात तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अगर आप हमसे पढ़ रहे हैं और मैं आपको बोलूँगा आपको क्वेश्चन हो ही नहीं सकता, वो ऐसा आ ही नहीं सकता। ऐसा कोई क्वेश्चन बनेगा ही नहीं जो हमारे अप्रोच में ना हो या फिर हमने वो नहीं करा हो। ठीक है, तो favourable outcomes upon total outcomes, आपको हर क्वेश्चन में फॉर्मूला लिखना है। आपके एक या दो क्वेश्चन आएंगे और दोनों में फॉर्मूला लिख देना। ठीक है, ओके। फेवरेबल आउटकम, रेड के लिए फेवरेबल कितना है, 3, और टोटल कितना है, 8। बस अब बात करते हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट रेड। अब देखिए बेटा, इसको करने के दो तरीके हो गए। अगर रेड नहीं होगा पहले लिखते हैं फेवरेबल, आप पूरा लिखोगे, आप F O upon T O नहीं लिखोगे, आप पूरा लिखोगे। आप देख लीजिए अगर रेड नहीं होगा तो कौन सा कलर होगा, थोड़ा सोचिए। मेरे पास दो कलर है, रेड और ब्लैक। मैं कह रहा हूं रेड कलर आप सिलेक्ट नहीं कर सकते, आप बोलो आप कौन सा सिलेक्ट करोगे, that is black. और ब्लैक कितनी हो गई मेरे पास, 5, टोटल कितना है 8। So this will be my answer. अब दूसरा तरीका देखते हैं कैसे PROBABILITY ऑफ रेड तो हमें पता है, तो plus PROBABILITY of not red, तो नॉट रेड के ऊपर बार आ जाएगा, इज इक्वल टू 1 हो जाएगा। तो PROBABILITY ऑफ रेड कितनी है बेटा, three by eight plus PROBABILITY of not red is equal to 1, तो उसको उधर भेज दीजिए। PROBABILITY ऑफ नॉट रेड कितना हो जाएगा, 1 minus three by eight is equal to five minus three up eight is equal to five upon eight. तो आप ऐसे भी आंसर निकाल सकते हो और ऐसे भी आंसर निकाल, कोई बाउंडेशन नहीं है, आपको जो कंसेप्ट सही लगे गो फॉर that, रटने की जरूरत नहीं है, चीज समझ में आनी चाहिए, ठीक है। Okay, now we are adding for the next question. Next question हमें कहता है a box contain 5 red marble. पर सबसे पहले बात करते हैं मार्बल कौन सा, जमीन पे बिछाने वाला, जमीन पे जो लगाते हैं, नहीं, मार्बल्स यहाँ पे कंचों की बात हो रही है, जो आते हैं ना ग्लास के बने हुए छोटे छोटे कंचे जो खेलने के लिए काम आते हैं, these are the marbles. 5 red marbles, 8 white marbles and 4 green marbles. Okay, 3 colour है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इन्हें ऐड करना है, 5 और 4 9, 9 और 8 17। टोटल कितने हो गए मेरे पास, 17 marble. One marble is taken out of the box at the random. What is the probability that the marble taken out will be red? Okay, तो सबसे पहला पूछ रहा है PROBABILITY ऑफ रेड मार्बल. तो सबसे पहले लिखेंगे favourable outcomes upon total outcome. Favourable outcome कितना है सर, रेड कितनी है मेरे पास 5, और टोटल कितना है सर 70। So your answer will be 5 upon 17। अब पूछ रहा हूं सेकंड PROBABILITY ऑफ व्हाइट, तो यहां पे भी sir favourable outcomes upon total outcomes. White, white balls कितनी है बेटा 8, कितनी है 8, और टोटल कितना है मेरे पास 17। So this will be my answer. अब मेरे पास आ रही है PROBABILITY ऑफ नॉट ग्रीन, ग्रीन नहीं होने की संभावना, सो फेवरेबल अपॉन टोटल। तो देखिए क्लास, अगर ग्रीन नहीं होगी, अब मेरे पास 3 कलर है, रेड, व्हाइट और ग्रीन। मैं कह रहा हूं ग्रीन कलर सेलेक्ट नहीं करना है, तो मेरे पास क्या आ गया रेड और व्हाइट, तो रेड और व्हाइट को ऐड कर लीजिए, 5 plus 8, so this will be 13, 5 plus 8 13, so my answer will be 13 upon 17।
आंसर क्या हो जाएगा? 13 अपॉन 17। ठीक है क्लास, तो इन क्वेश्चंस का थोड़ा ध्यान रखना। देखिए क्वेश्चन में थोड़े थोड़े नए नए चेंजेस आ रहे हैं और क्वेश्चन का लेवल भी इंप्रूव हो रहा है। Now we are heading for the next question. Question number 10 हमें क्या कहता है, देखिए क्वेश्चन नंबर 10 हमें कहता है a piggy bank contains 150 paisa coin. तो देखिए बेटा यहाँ पे मैं वो लिख रहा हूँ rupee value, that is rupee and number of coins. ठीक है, तो सबसे पहले मेरे पास आया 50 पैसा। 50 पैसे के कितने कॉइन है मेरे पास? 100। Okay, then 1 rupee coin, 1 rupee कितने कॉइन है? 50। Okay, then 22 rupee coin, 2 रुपए का सिक्का कितना है? 20। और 10 5 रुपीज कॉइन, 10 5 रुपी कॉइन। तो इन सबको टोटल कर लीजिए। टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स कितने हो गए बेटा? 100 plus 50, 150, 150 plus 30, this will be 180। Total coin कितने हो गए आपके पास? 180। ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। ओके, टोटल आउटकम्स आ गए 180। अब क्या कह रहा है? If it is equally likely that one of the coin will fall out when the bank is turned. Okay, piggy bank को हमने थोड़ा उल्टा किया और ऐसा ऐसा इसको हिलाया। What is the probability the coin will be 50 paisa coin? तो probability of 50 paisa will be is equal to favorable outcomes upon total outcome. तो देखिए क्लास, 50 पैसे के कितने कॉइन है मेरे पास? 100। कितना है? 100। और टोटल कितना है? 180। कितना है? तो देखिए क्लास, इसमें कैंसिलेशन हो जाएगा, 0 से 0, ये 5 टाइम्स और ये 9 टाइम्स, तो your answer will be 5/9। ठीक है, ओके। विल, अब सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है will not be, अब इसमें ध्यान देना, will not be 5 rupee coin, will not, ये नॉट बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे सोचते थे 5 रुपए के कॉइन के होने की संभावना क्या है, नो। यहाँ पे पूछा है 5 रुपए के नहीं होने के चांसेस क्या हैं, तो 5 रुपए को छोड़ दीजिए, बाकी सारे कॉइन्स को काउंट कर लीजिए। तो 50 पैसा, 1 रुपी और 2, तो कितने हो गए मेरे पास? इन तीनों की टोटल हो गई 170। 100 plus 50 plus 20, this will be 170। तो यहाँ पे लिखता हूँ not 5 rupee coin is equal to favourable outcomes upon total outcome. कितना हो गया? 170 अपॉन 180, 0 से 0 cancel, your answer will be 17 upon 18। Answer कितना आ गया आपके? 17 upon 80, and that will be your answer. ठीक है class, so with this we are heading for the next question. Next question की बात करते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है? There is a girl by the name Gopi buys a fish from a shop for his aquarium. The shopkeeper takes out one fish at a random from the tank, tank containing 5 male. तो देखिए क्लास, मेल फिशेस कितनी है हमारे पास? हमारे पास मेल फिशेस हैं 5 एंड फीमेल, फीमेल फिश कितनी है? 8। तो टोटल कितनी हो गई बेटा? 5 प्लस 8 13। मेरे पास टोटल फिशेस कितनी हो गई? 13। What is the probability that the fish taken out is a male fish? तो ये तो बहुत सिंपल है। Probability of male fish is equal to favorable outcomes upon total outcomes, and this will going to result in 5 upon 13, and this will be my answer. अगर आप चाहें तो आप इसे डेसिमल में भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं इसका आंसर यहीं पे ड्रॉप कर रहा हूँ। मेल कितनी है? 5, टोटल कितनी है? 13, 5 upon 13, and this will be my answer. Okay, now, now we are heading for question number 12. Now we are heading for question number 12. Question में क्या क्या है? A game of a chance consisting of a spinning and a row, an arrow which comes to rest pointing at one of the number 1 2 3 4 5 6 7 8. ठीक है क्लास, तो देखिए 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8. आई थिंक ऐसे ही हमारे पास फिगर है। यस और नो, ये मेरे पास फिगर है। अब इसमें यहाँ पे मेरे पास एक एरो लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? एक एरो लगा हुआ है ऐसा। आपने मूवीज में देखा होगा काफी बार हम स्पिन, इस सर्कल को हम क्या करते हैं? स्पिन करते हैं, ऐसे घुमाते हैं, और फिर ये एरो किसके ऊपर रुकता है उससे रिलेटेड हमारा क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं बेटा, मैं टोटल आउटकम्स बताइए। टोटल आउटकम्स कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8। तो टोटल आउटकम्स हो गए मेरे पास 8। कितने हो गए टोटल आउटकम्स मेरे पास हो गए 8। ओके, अब क्या करते हैं? What is the probability that it will point at 8? 8 पे आना चाहिए। तो देखिए बेटा इसमें से इन 8 केसेस में 8 कितना है? एक केस है, यस और नो? भाई देखिए मेरे पास 8 नंबर है, 1 2 3 4 5 6 7 8। इसमें से 8वां नंबर कितना है? एक ही है, है तो एक ही है। ओके, तो मेरे पास यहाँ पे हो जाएगा probability of 8 is equal to favorable outcomes upon total outcome. This will going to result me 1 upon 8. Answer कितना हो जाएगा? 1 upon 8. ठीक है बेटा, ओके।
सेकंड क्वेश्चन कर रहा है एन ऑड नंबर, तो मुझे बताइए ऑड नंबर कौन से कौन से हैं? वन थ्री फाइव सेवन। तो मुझे बताइए इनकी टोटल कितनी हो गई? इनकी टोटल कितनी हो गई मेरे पास? Total outcomes is equal to four. Total outcome नहीं, टोटल आउटकम तो एट है मेरे पास। फेवरेबल आउटकम की टोटल काउंट कीजिए, इन्हें कितने हो गए? फोर। तो मैं लिखूंगा probability odd number is equal to favourable outcomes upon total outcomes and this will कितने हैं? एक तीन पाँच सात, टोटल कितने हो गए? चार। तो ये हो गए four upon eight and my answer will be one upon two. कितना हो गया? वन अपॉन टू। ओके, अब हम बात कर रहे हैं थर्ड पार्ट की। थर्ड पार्ट में हमें क्या दिया हुआ है? Probability of number greater than number greater than two is equal to favourable outcomes upon total outcome. तो पहले आप मुझे बताइए इनमें से दो में से कौन से कौन से बड़े नंबर हैं? तो देखिए क्लास का यहाँ लिख रहा हूँ, दो से कौन से कौन से नंबर बड़े हैं? थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और एट। तो ये टोटल कितने हो गए? सिक्स। कितने हो गए? फेवरेबल आउटकम कितने हो गए? सिक्स। टोटल कितना है? Eight. Answer will be three upon four. देखिए बेटा इन्हें काउंट कीजिए, तीन चार पाँच छः सात आठ, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो हमारे फेवरेबल आउटकम कितने हो गए? छः। टोटल कितने थे? एट। डिवाइड कर दीजिए, आंसर आ गया थ्री अपॉन फोर। अब हम बात करते हैं fourth, a number less than nine. A number less than nine कौन से कौन से? One two three four five six seven eight. तो टोटल आउटकम्स, फेवरेबल आउटकम्स कितने हो गए? कि सर आठ के आठ केस नौ से छोटे हैं, आठ के आठ केस नाइन से छोटे हैं, तो मेरे पास हो जाएगी probability number less than nine will is equal to F O upon T O is equal to eight upon eight and answer will be one. तो देखिए बेटा पहले का आंसर वन बाई एट, दूसरे का वन बाई टू, तीसरे का थ्री बाई फोर एंड फोर्थ का वन। ठीक है बेटा, तो ये मेरे आंसर्स आ गए हैं। ठीक है क्लास, तो ये हमारे क्वेश्चंस अच्छे लेवल के अब शुरू हो गए हैं। ठीक है, now, now we are heading for the question, question number हमारा ट्वेल्व कंप्लीट हो गया है। सो क्लास, आज की समय सीमा हमारी यहीं पे समाप्त होती है। I hope आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। इसके के आगे क्वेश्चन हम हमारा नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। If you like our videos please tell your friends to join our classes, Jagriti online classes. It's time to say good bye, take care.